इस वीडियो में हम समझेंगे Biot-Savart's law. Biot-Savart's law एक इक्वेशन है जो हमें ये बताता है कि किसी वायर से करंट पास होने पर मैग्नेटिक फील्ड कैसे क्रिएट होती है और ये करंट पे किस तरह डिपेंड करती है। Biot-Savart's law Coulomb's law के सिमिलर है और इस लॉ का यूज हम एटॉमिक और मॉलिक्यूलर लेवल पे मैग्नेटिक वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए कर सकते हैं। आइए इस लॉ को एनिमेशन की मदद से समझते हैं। एनिमेशन में हम देखते हैं कि एक वायर से करंट पास हो रहा है। अब क्योंकि वायर में इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं, जिसकी वजह से करंट बनता है। साथ ही इन इलेक्ट्रॉन्स के मोशन के कारण वायर के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड भी क्रिएट होता है और ये मैग्नेटिक फील्ड हर एक पॉइंट पे डिफरेंट होता है। इसी मैग्नेटिक फील्ड को कैलकुलेट करने के लिए Biot-Savart's Law अप्लाई किया जाता है। अब मान लेते हैं कि वायर पे एक स्मॉल सेगमेंट ए बी है, जिसे हम डीएल से डिनोट करेंगे। डीएल के सेंटर पॉइंट से आर डिस्टेंस पे एक पॉइंट पी है। साथ ही ये भी मान के चलते हैं कि लाइन ओपी और वायर के बीच का एंगल थीटा है। अब अगर हम पॉइंट पी पे मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट करना चाहें तो हम Biot-Savart's Law को अप्लाई कर सकते हैं। Biot-Savart's Law के अकॉर्डिंग पॉइंट पी पे लगने वाला मैग्नेटिक फील्ड वायर में फ्लो होने वाले करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। Magnetic field small segment element dl के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। मैग्नेटिक फील्ड साइन एंगल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा और मैग्नेटिक फील्ड पॉइंट पी तक के डिस्टेंस आर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। इन सभी वैल्यू को कंबाइन करने पर हमें एक इक्वेशन मिलती है। इस इक्वेशन में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल को सिंप्लीफाई करने पर हमें एक constant value mu naught upon four pi मिलता है, जिसमें म्यू नॉट की value four pi into ten to the power minus seven है। पी पॉइंट पे जो मैग्नेटिक फील्ड फाइंड किया गया है वो स्मॉल एलिमेंट डीएल की वजह से है। इसी कारण मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू भी बहुत स्मॉल है और इसे हम डी बी से डिनोट करते हैं। साथ ही मैग्नेटिक फील्ड एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो हम इसे कुछ इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। Thanks for watching. अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर और लाइक करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।